नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम अपनी इस Video में स्टार्ट करने वाले हैं Geography की सिक्स्थ Video को। खैर, हम इसके अंदर जो प्रीवियस ईयर के अंदर क्वेश्चंस आए हुए हैं डिफरेंट डिफरेंट एग्जाम में, तो उन सबको हम कवर करने वाले हैं। फर्स्ट ऑफ ऑल हम इंडिया की Geography कर रहे हैं और इससे पहले जो पांच वीडियोस हम कवर कर चुके हैं, एक अलग से प्लेलिस्ट मिल, मिल जाएगी आप लोगों को, जिसमें आपको Geography की वो पांचों वीडियोस मैंने सेपरेट करके रख रखी है, जिससे आपकी तैयारी काफी अच्छे से हो जाए। और पीडीएफ के लिए मैं बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक टेलीग्राम का लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस Video की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं, ताकि आपको कुछ भी लिखना ना पड़े, सिर्फ और सिर्फ आप पढ़ें और आपके सामने सारे क्वेश्चन आपको लिखे लिखाए मिल जाए। खैर, स्टार्ट करते हैं। अब यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन पूछा गया है, ये क्वेश्चन आया हुआ है SSC मैट्रिक स्तरीय परीक्षा 2008 में क्वेश्चन पूछा गया था। और इसमें पूछा गया था कि जो दो नदियां होती हैं उनके जो बीच की जो उपजाऊ भूमि होती है, यानी फर्टिलिटी लैंड जो होता है उनके बीच में, यानी ये एक नदी ये जा रही है और एक नदी यहां से जा रही है, और इसके बीच में जो ये एरिया आ जाता है, जो ये लैंड होता है, और इसको क्या कहा जाता है, ये पूछा गया है। खैर, यहां पर आपके सामने फर्स्ट ऑप्शन दिया है जल संभर। देखिए, जल संभर एक तरीके से मतलब होता है जल को संरक्षण करना या फिर उसको इकट्ठा करना, इसका मतलब यह आ जाता है, तो ये नहीं हो सकता। सेकंड आ जाता है हमारे सामने जल विभाजक। जल विभाजक, अगर आप इसकी हिंदी सही से समझें तो आप इसका समझेंगे विभाजक, विभाजन करने वाला, यानी कि नदी के पानी को विभाजन कर दे, तो ये वाली चीज नहीं है। फिर यहां पर दोआब, हाँ यही है वो रीजन, या फिर कहें कि यही है वो नाम जिसको कहा जाता है कि दो नदियों के बीच की जो भूमि होती है उसको दोआब कहा जाता है। तराई जो क्षेत्र होता है उसका मतलब होता है कि पानी, एक जो लैंड है, ये कोई लैंड है, यहां पर इस लैंड के ऊपर काफी मात्रा में, काफी मात्रा में पानी होना या दलदली इस क्षेत्र का होना, उसको तराई रीजन कहा जाता है। तो यहां पर आपके सामने फर्स्ट, यहाँ इस फर्स्ट क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा सी। ओके, अब सेकंड क्वेश्चन पूछा गया है कि भारत में जो प्रायद्वीपीय नदी से संबंध सबसे ऊंचा निकास बेसिन कौन सा है? अब महानदी, गोदावरी, कृष्णा, कावेरी, नर्मदा। अब एक चीज आपको समझना है कि हमारे जो प्यारा भारत है उसकी जो आप अगर स्ट्रक्चर देखते हैं तो इस तरफ ऐसे झुकाव है, यानी कि मतलब ये तो मैंने ज्यादा कर दिया, लेकिन झुकाव जो है हमारा या फिर हमारे जो क्षेत्र का, हमारे भारत का, वो है बंगाल की खाड़ी की तरफ। तो यहाँ पर ज्यादातर नदियां जो है आपको बंगाल की खाड़ी में गिरती हुई नजर आएंगी, बहुत कम ऐसी होती हैं जो अरब क्षेत्र में गिरती हैं। तो आपको ये समझना है, मतलब कि अगर मैं ये एक समुद्र लेवल मानूं तो थोड़ा सा ये वाला एरिया जो है वो थोड़ा सा ऊपर उठा हुआ है और इस तरफ झुकाव है।
क्लियर? तो अब यहां पर पूछा गया है कि प्रायद्वीपीय नदियां। अब प्रायद्वीपीय नदी का मतलब क्या होता है? देखिए इस शब्द को समझिए, प्रायद्वीपीय। प्रायद्वीप का मतलब यानी कि पेनिनसुलर बोला गया है इसको। पेनिनसुलर यानी कि एक ऐसा एरिया, एक ऐसा एरिया जो तीन तरफ से, जो तीन तरफ से पानी से घिरा हो, तो उसे कहते हैं प्रायद्वीपीय। अब यहां से जो नदी निकल रही है उनको प्रायद्वीपीय नदी कहा गया है। खैर, भारत में प्रायद्वीपीय नदी से संबंध सबसे ऊंचा निकास बेसिन कौन सा है? अब इसमें आ जाता है आपके सामने सी इसका राइट आंसर। देखिए कृष्णा नदी जो है उत्तरी सह्याद्री की सबसे दूसरी सबसे ऊंची चोटी महाबलेश्वर से निकलती है। अगर आप मैप में देखें तो एक बार मैं रेड कलर कर लेता हूं यहाँ पर। देखिए ये रहा आपके सामने महाबलेश्वर। इस महाबलेश्वर से अगर आप देखेंगे तो ये कृष्णा नदी ये रही यहां से। अब आपको ध्यान रखना है कृष्णा नदी जो है वो यहां से बहती हुई जाती है। अब ये कृष्णा नदी ये रही। अब इससे रिलेटेड आपको जो नदियां याद रखनी है, एक तो घाट प्रभा ध्यान रखनी है जो कृष्णा नदी में मिलती है, एक महाप्रभा आपको याद रखनी है, और एक यहाँ पे तुंगभद्रा। ये तीन नदियां काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट है जो नीचे से कृष्णा नदी में आके मिलती है। ऊपर से आपको ध्यान रखना है कि डोन नदी ध्यान रखनी है और एक ये भीमा नदी आपको ध्यान रखनी है। अब इसके अलावा जो यहाँ पर जो कृष्णा नदी है तो ये रहा आपके सामने माउथ ऑफ कृष्णा नदी, ठीक है। यहाँ पर आपको ध्यान रखना है, एक फॉल्स देवी पॉइंट भी यहाँ पर आता है। तो ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है क्योंकि एग्जाम में पूछी जा सकती हैं। ये छोटे-छोटे पॉइंट अगर आपको ध्यान रहेंगे ना तो काफी सारे क्वेश्चंस इससे आपके निकल जाएंगे। तो क्वेश्चन हमारे सामने सेकंड था कि भारत की प्रायद्वीपीय नदी से संबंध सबसे ऊंचा निकास बेसिन कौन सा है, तो यह आ जाता है आपके सामने कृष्णा। अब नर्मदा नदी जो है वो मैकाल पर्वत से, इसके बारे में भी जान लेते हैं। नर्मदा नदी जो है वो मैकाल पर्वत के अमरकंटक से निकलती है और महानदी जो है वो छत्तीसगढ़ के रायपुर जिले के सिहावा से निकलती है और यहाँ पर इसको छत्तीसगढ़ का मैदान भी कहा जाता है। और गोदावरी नदी पश्चिम घाट के नासिक की पहाड़ी त्र्यंबकेश्वर से निकलती है। अब यहां देखना है कि नासिक, नासिक उसके पास से निकलने वाली नदी कौन सी है, गोदावरी, या फिर कहूं कि नासिक कौन सी नदी के किनारे पर है, गोदावरी। तो इससे यह भी क्वेश्चन बन जाता है। एक क्वेश्चन आपने याद किया, इससे रिलेटेड बहुत सारे क्वेश्चन आपको हो जाते हैं, बशर्ते कि ऐसा नहीं है कि सिर्फ आपने पढ़ा और उसके उससे रिलेटेड चीजें भी आपको जाननी है। अब आगे चलते हैं। थर्ड क्वेश्चन पूछा गया है कि भारतीय प्रायद्वीप की सबसे लंबी नदी कौन सी है। तो यहां पर देखिए बहुत इंपॉर्टेंट है, पूछा गया है कि जो पेनिनसुलर इंडिया है, जो पेनिनसुलर इंडिया है उसकी सबसे लंबी नदी कौन सी है। भारत की सबसे लंबी नहीं नदी नहीं पूछी, उन्होंने पूछा जो पेनिनसुलर इंडिया है। पेनिनसुलर इंडिया समझ रहे हो ना कि ये जो एरिया है भारत का, तो यहां पर अगर आप देखते हैं ये जो पानी से घिरा हुआ एरिया है, ये जो पेनिनसुलर इंडिया है, तो जो तीन तरफ से जो पानी से घिरा हुआ जो क्षेत्र होता है उसे पेनिनसुलर कहा जाता है। ऊपर की तरफ तो आपको पता है भारत में लैंड आ जाता है। तो यहाँ पर ये जो एरिया जो पेनिनसुलर है, इसमें जो नदियां बह रही हैं, इसमें से पूछा गया है कि सबसे लंबी नदी कौन सी है, तो इसका आंसर आ जाता है आपके सामने गोदावरी। अब देखिए गोदावरी जो है यहाँ पर ये रही गोदावरी नदी। अब सबसे इंपॉर्टेंट चीजें कि गोदावरी की जो सहायक नदियां वो कौन कौन सी हैं, तो आपको ध्यान रखना है। एक तो इंद्रावती है, बहुत इंपॉर्टेंट है, एक सबरी है, एक सबरी है, एक इंद्रावती है। साथ ही साथ यहाँ पर वेन गंगा है और यहाँ पर आपके सामने पेन गंगा है। तो वेन गंगा, पेन गंगा और यहाँ पर सब इंद्रावती, सबरी और प्रणहिता। तो ये रही आपके सामने प्रणहिता। और इसके नीचे अगर आप देखेंगे मानेर, तो ये आ गई आपके सामने मानेर रिवर। तो इसके अलावा होगी हमारे सामने वर्धा, यहां पर आ गई वर्धा रिवर। तो कौन कौन सी होगी, यहां से आते हैं इंद्रावती, सबरी, वेनगंगा, पेनगंगा। पेनगंगा और वेनगंगा बीच में वर्धा और वर्धा यहां पर आती है प्रणहिता। प्रणहिता से जो नीचे से जो मिलती है यहां पर आती है मानेर। तो ये इसकी जो है सहायक नदियां आ जाती हैं। अब प्रायद्वीपीय भारत की सबसे कौन सी है, गोदावरी है। इसकी लंबाई जो है वो चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर है। इसकी उत्पत्ति नासिक महाराष्ट्र जिले त्र्यंबकेश्वर स्थान से होती है, जो अभी हम पढ़कर आए हैं। और इसकी सहायक नदियों में वेनगंगा, वर्धा, पेनगंगा, प्रणहिता, इंद्रावती, मानेर और सबरी। और इसे दक्षिण गंगा या फिर वृद्ध गंगा भी कहा जाता है। देखिए इससे रिलेटेड और क्वेश्चन बन जाते हैं कि इसे वृद्ध गंगा भी कहा जाता है और इसे दक्षिण की गंगा भी कहा जाता है। किसको? गोदावरी को। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन यहां से आपके बन जाते हैं। और इसकी सहायक नदियां हमने मैप में भी देख ली। अब देखिए फोर्थ क्वेश्चन देखिए क्या पूछा है, भारत की किस नदी को वृद्ध गंगा कहा जाता है। एक क्वेश्चन आपने किया, उससे रिलेटेड अगला क्वेश्चन आसानी से हो जाएगा। तो किसको कहा जाता है, इसका आंसर हो जाएगा बी, गोदावरी। अगला क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से किसको दक्षिण गंगा कहा जाता है, तो इसमें फिर से आपका आंसर हो जाएगा गोदावरी। ये सारे यहां पर आप देखेंगे ना, SSC, SSC 2013 के अंदर ये क्वेश्चन आया हुआ है, 2008 में ये क्वेश्चन आया हुआ है, 2008 में एमटीएस, SSC सीजीएल, SSC सीएचएसएल, इन सब चीजों में आप देखेंगे तो क्वेश्चन कैसे एक दूसरे से रिलेटेड पूछे जाते हैं। ऐसा नहीं है कि आपको बहुत कुछ पढ़ना है, लेकिन जो भी पढ़े बहुत सटीक से पढ़े, उससे रिलेटेड सारी चीजें आपको याद करनी होंगी। ओके, अब आगे चलते हैं सिक्स्थ क्वेश्चन पे। देखिए अभी थोड़ी देर हम पढ़कर आए हैं कि नासिक जो है वो किस नदी के किनारे पर स्थित है। नासिक जो है वो किस नदी के किनारे पर स्थित है, तो वो गोदावरी। त्र्यंबकेश्वर की पहाड़ियां आपको याद है ना, नासिक महाराष्ट्र के राज्य में गोदावरी नदी के तट पर स्थित है। भारत के चार, ध्यान रखना, प्रयागराज, उज्जैन, हरिद्वार और नासिक कुंभ मेलों में से एक यहीं पर लगता है। ओके, अब निम्नलिखित में से किस नदी का स्रोत भारत के बाहर से होता है? भारत के बाहर से होता है। होता है ना कि एक तो हमारा एरिया, हमारा जो भारत, प्यारा भारत है, उसी उसी के क्षेत्र में से किसी नदी का उद्गम हो रहा है, लेकिन काफी सारी नदियां ऐसी होती है कि जो भारत के बाहर से, हिमालय से, हिमालय के पार के एरिया से भी हमारे देश के अंदर एंट्री करती हैं, तो वो नदी कौन सी है? तो यहाँ पूछा गया है ब्रह्मपुत्र, व्यास, रावी, झेलम। तो इसमें आ जाता है आपके सामने ब्रह्मपुत्र। ब्रह्मपुत्र जो है वो तिब्बत के, तिब्बत से होते हुए आती है, यानी ये चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से निकलती है। चेमायुंगडोंग, ये ध्यान रखना है, चेमायुंगडोंग ग्लेशियर से निकलती है। इसको तिब्बत में सांगपो कहा जाता है, या फिर कहूं तिब्बत के ऊपर तो अभी फिलहाल कब्जा कर रखा है चीन में, और यहाँ पर इसको सांगपो कहा जाता है। अब ये जो तिब्बत से आती है, देखिए ब्रह्मपुत्री है, जब ये एंट्री करती है हमारे देश में, सबसे पहले एंट्री करती है अरुणाचल प्रदेश में। अरुणाचल प्रदेश में यहाँ पर आपको दिहांग मिलेगा, यहाँ पर दिहांग क्षेत्र। जैसे अरुणाचल प्रदेश में ये एंट्री करती है सांगपो, इसको कहा जाता है अरुणाचल प्रदेश में एंट्री करने पर दिहांग रिवर कहा जाता है, क्योंकि ये दिहांग क्षेत्र में आ जाती है। तो ये बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अब अरुणाचल प्रदेश से पार करती हुई जैसे ही जैसे ही यहां पर ये एंट्री करती है असम में, असम में जैसे ही एंट्री करती है, इसको बोला जाता है ब्रह्मपुत्र। तो ध्यान रखना है आपकी ब्रह्मपुत्र नदी नाम कहां पर आता है हमारे देश में, वो यहां पर आता है जब ये असम में एंट्री कर जाती है। फिर यहां पर माजुली रिवर, दुनिया का सबसे बड़ा तैरता हुआ वो मतलब कि आइलैंड जिसको हम कहेंगे, जो यहां पर आता है असम में आ जाता है। तो यहां पर आपको चीजें ध्यान रखनी है, दिहांग, दिबांग और लोहित, ये इंपॉर्टेंट हो जाती हैं इसकी सहायक नदियों में। फिर यहां पर इसमें ये ब्रह्मपुत्र नदी है, और फिर ये जो आती है बांग्लादेश में गिरती है, बांग्लादेश में इसके साथ ये गंगा, गंगा जो नदी है एक तरीके से जो यहाँ पर पश्चिम बंगाल में हुगली में और यहाँ पर इस तरफ पद्मा में कन्वर्ट हो जाती है जब ये एंट्री कर जाती है बांग्लादेश में, तो इसको पद्मा कहा जाता है, इसको जमुना कहा जाता है ब्रह्मपुत्र रिवर को। तो इससे काफी सारे क्वेश्चन आपके बन जाते हैं। और एक चीज ये रिवर आपको ध्यान रखनी है, तीस्ता रिवर जो है वो जेमू ग्लेशियर चोलाम लेक से, तो ये जो रिवर है वो ब्रह्मपुत्र मिलती है या फिर कहीं की एंट्री कर जाती है, मतलब कि मिलती है जमुना में। ओके, अब तिब्बत को सांगपो कहलाने वाली, तिब्बत में जो सांगपो कहलाने वाली जो रिवर है वो कौन सी है, वो ब्रह्मपुत्र है। देखिए काफी सारे क्वेश्चन हो जाते हैं, सिर्फ एक क्वेश्चन हमने बहुत अच्छे से किया, उससे रिलेटेड सारी चीजें हमने जान ली। तो देखिए ये SSC एफसीआई परीक्षा 2012 के अंदर, ये टैक्स असिस्टेंट की जो एग्जाम हुआ था 2007 में, तो उसमें आए थे। तो ये सारी चीजें आपको यहाँ पर लिखी हुई मिल गई, मिल जाएंगी, सारी चीजें मैंने करा दी हैं। देखिए अब यहाँ पर महानदी, रावी, चेनाब नदी का उद्गम स्रोत क्या है, भारत ही है।
यहाँ पर इसके सामने 20 का आंसर हो जाएगा। अब पूछा गया है कि सिंधु नदी का उद्गम स्थल कौन सा है भाई? अब यहाँ पर इसके सामने आंसर हो जाएगा हिमालय पर्वतमाला से या कैलाश पर्वतमाला से, काराकोरम पर्वतमाला से, हिंदकुश पर्वतमाला से। अब यहाँ पर आपके देखेंगे तो इंडस नदी, ये इंडस रिवर, ठीक है, इंडस रिवर, एक इंडस समझौता भी हुआ था, ये सब चीजें आपको ध्यान रखनी है। तो देखिए ये रही ब्यास, ये चेनाब है, तो यहाँ पर इन सब रिवर्स को देखिए, झेलम, चेनाब, रावी, सतलुज, इंडस, तो ये सारी नदियां कहां पर आके मिलती हैं? पहले ये चेनाब में मिलती हैं, फिर ये चेनाब जो है वो इंडस में आके मिलती हैं। इनके ऊपर जो समझौता हुआ था, तो ये सारी चीजें आपको ध्यान में रखनी है। कौन सी नदियों का पानी भारत को दिया गया है, कौन सी नदियों का पानी जो है वो पाकिस्तान को दिया गया है, कितना परसेंट दिया गया है, कितना परसेंट रिवर में रहने, ये सारे क्वेश्चन आपको करने हैं। अब यहाँ पर नाइन्थ क्वेश्चन का जो आंसर हो जाएगा आपके सामने कैलाश पर्वतमाला से, कैलाश पर्वतमाला से। देखिए सिंधु नदी का उद्गम स्थल जो है वो कैलाश पर्वतमाला स्थित मानसरोवर झील के समीप वहां से होता है। कैलाश पर्वतमाला जो है वो तिब्बत में स्थित है, जो एक ट्रांस हिमालय का भाग है। खैर मैंने आप लोगों को पर्वत से रिलेटेड चीजें करवाई हुई हैं, तीन वीडियोस जो है मैं आप लोगों के लिए करवा चुका हूं। Geography की बहुत फुल डिटेल से वो चीजें मैंने कराई हैं, एक बार आप जाके विजिट करिए और आप देखिए, आपका कॉन्सेप्ट बहुत अच्छे से क्लियर होगा कि पर्वत बने कैसे, उनका निर्माण कैसे हुआ, भ्रंश यानी जो फॉल्ट, फॉल्ट माउंटेन है वो कैसे बने। तो ये अलग अलग माउंटेन के टाइप भी मैंने आप लोगों को कराए हैं। तो वहां पर अब हम हिमालय पर आए हुए हैं। आने वाले टाइम में आप लोगों को एक हिमालय की वीडियो, कंप्लीट हिमालय की वीडियो को मैं आप लोगों को करवाऊंगा। एक वीडियो के अंदर नहीं होगा तो दूसरी वीडियो के अंदर भी कराएंगे, लेकिन बहुत अच्छे से डिटेल से उस चीज को भी हम करने वाले हैं। बट उससे पहले जो तीन वीडियोज आपको करवा दी गई हैं वो बहुत क्लियर अच्छे से आनी चाहिए, और इतना सब कर रहे हैं तो एक तो लाइक तो बनता ही है, वो जरूर करते हुए चलना। अब देखिए टेंथ क्वेश्चन है, निम्न में से कौन सी नदी हिमालय से परे की नदी है, यानी हिमालय के पार की नदी है, वो कौन सी आ जाती है? तो इसमें आंसर आ जाएगा आपके सामने सतलज। सतलज जो है वो इसका या राइट आंसर हो जाएगा। सतलज नदी हिमालय पार से उद्गमित होने वाली प्रमुख नदियों में से एक है। सिंधु ब्रह्मपुत्र भी, सिंधु ब्रह्मपुत्र नदी भी हिमालय पार जो है वहां से उद्गमित होती है। अब निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारतीय भूक्षेत्र से नहीं निकलती? गंगा निकलती है लेकिन ब्रह्मपुत्र नहीं निकलती, सतलज निकलती है, महानदी निकलती है लेकिन ब्रह्मपुत्र नहीं निकलती। ब्रह्मपुत्र अभी हमने देखा तिब्बत, ये यहां से तिब्बत से होती हुई जहां पर इसको सांगपो कहा जाता है, अरुणाचल प्रदेश में ये जो है वो एंट्री करती है। चेमायुंगडुंग ग्लेशियर से जो है ब्रह्मपुत्र नदी का एक तरीके से उद्गम स्थल है। तो यहाँ पर आपके सामने आंसर हो जाएगा ब्रह्मपुत्र और एक और नदी है सची, सॉरी इसमें दो नदियां आ जाती हैं हमारे सामने। एक तो ये गंगा होगी जो है भारत से निकलती है, भारत के एरिया से निकलती है, और इसके अलावा महानदी जो है वो हमारे एरिया से निकलती है, मतलब कि भारत के एरिया से निकलती है, लेकिन सतलज जो है वो यहाँ से निकलती नहीं निकलती, मतलब कि बाहर से निकलती है। अभी पिछले क्वेश्चन में किया था। अब यहां पर हो गया हमारे सामने ये SSC के टीयर वन यानी SSC सीजीएल के अंदर यह क्वेश्चन आया हुआ है 2015 में। अब ट्वेल्थ क्वेश्चन में देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है वो हिमालय के पार की क्षेत्र है? तो यहां पर आ जाता है इसके सामने आपका राइट आंसर सिंधु नदी। अब ये देखना है आपको काराकोरम, काराकोरम रेंज, ये जो है वो वेस्टर्न हिमालय है, ये जो है आपका सेंट्रल हिमालय है, ये ईस्टर्न हिमालय है। हिमालय को ऐसे भी डिवाइड किया गया है। खैर एक trans Himalaya, greater Himalaya, lesser Himalaya, इन सब चीजों को भी हम करेंगे। ओके, थर्टींथ क्वेश्चन में आते हैं, भारत की कौन सी नदी को खुला नाला कहा जाता है? अब इस नाले से समझ ही गए होंगे कि कोई अच्छे वे में तो यूज किया नहीं गया होगा, जहां पर गंदगी फेंकी जाती है या फिर गंद बहुत ज्यादा उस नदी के अंदर पाया जाता है, तो इसमें आप समझ जाओगे यमुना, क्योंकि आपको पता है कि यमुना में जैसे जिस तरीके से प्रदूषित किया गया है उसको एक तरीके से खुला नाला कहा जाने लगा है। अब फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, भारत में कौन सी नदी विभ्रंश घाटी से बहती है? विभ्रंश घाटी, विभ्रंश, विभ्रंश का मतलब fault, fault valley, fault valley, ये मैंने आप लोगों को करवाया हुआ है। फॉल्ट वैली, ये जो माउंटेन है उसके अंदर भी ये एक टाइप का आया था, ब्लॉक माउंटेन मैंने कहा था, तो वो कैसे बने, उनका निर्माण कैसे हुआ, बहुत अच्छे से एनिमेटेड वीडियोस के थ्रू मैंने ये कॉन्सेप्ट आप लोगों को करवाया है। अब देखिए इस चीज को समझना है, ये मैंने एक इमेज लेकर तो आया हूँ, यहाँ पर आपको उबड़ खाबड़ सी ये दिखेगी। तो क्या होता है कि जब नदी जो है वो ऐसे एक एरिया से निकलती है जो अपने साथ जो फिर मिट्टी लेके आती है ना, ऑब्वियसली देखो नदी जो बह के आ रही है तो अपने साथ मिट्टी के कण लेके आती है, लेकिन वो कुछ एक ऐसे एरिया से निकलती है, विभ्रंश यानी एक हम कहेंगे कि फॉल्ट वैली से जब निकलती है तो यहाँ पर जो है वो मिट्टी के कण जो वो यहाँ पर रह जाते हैं, कहीं रुकावट बनते रहते हैं। तो ये इस तरीके से इसको कहा जाता है विभ्रंश वैली, जो उबड़ खाबड़ होती है। देखो ऐसे समझो, मैं यहाँ पर एक, ये एक मैदानी भाग हो गया हमारे सामने, ठीक है, ये मैदानी भाग हो गया, अब ये मैदानी भाग हो गया। अब यहाँ से जो है नदी आई, नदी यहाँ से बह रही है, यहाँ पर कोई भी रुकावट नहीं, आराम से वो बह गई। लेकिन at the same time, at the same time एक ऐसा एरिया है, एक ऐसा एरिया है, ये देखिए ये एक ऐसा एरिया है, ठीक है। अब यहां से अगर रिवर आ रही है, यहां से अगर रिवर आ रही है तो उसके वो यहां से भी, यहां से भी, तो उसके जो मिट्टी वाले कण है ना वो यहां पर फंसते जाते हैं, फंसते रहते हैं, फंसते रहते हैं। तो ये जो होती है ना, ये वाली जो एक स्ट्रक्चर होता है, ये होता है विभ्रंश घाटी, और ये प्लेन एरिया होता है। अब देखिए इसमें एक कॉन्सेप्ट आपको सीखने को मिलेगा, जो नदी इस एरिया से, इस प्लेन एरिया से बहकर निकलती है, जहां पर ये गिरती है तो वहां पर ये डेल्टा का निर्माण करती है, डेल्टा का निर्माण करती है, मतलब कि ये जाके मिट्टी वहां पर इकट्ठा कर देती है, जिससे एक डेल्टा बनता है। और यहां पर ये मिट्टी ले जा नहीं पाएगी क्योंकि इस घाटी में, इस वैली में यहां पर क्या होगा, ये मिट्टी जो है वो इन एरियाज में फंस जाएगी जो आपके सामने यहाँ पर रखे हुए हैं, इनमें जब फंस जाएगी तो ये नदी जो है वो जहां पर गिरेगी वहां पर कोई भी डेल्टा बनेगा ही नहीं, वहां पर एस्चुरी का निर्माण होगा।
तो ये सब चीजें आपको ध्यान में रखनी है। तो पूछा गया है कि कौन सी नदी जो है विभ्रंश घाटी में बहती है, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपके सामने नर्मदा, ताप्ती और दामोदर। ये जो नदियां हैं वो विभ्रंश घाटी से प्रवाहित होती हैं। नर्मदा नदी और ताप्ती अरब सागर में गिरती है, जबकि दामोदर नदी तो वो हुगली नदी में मिलती है। ओके, हुगली नदी कौन सी है? गंगा जो है वो एक तरफ तो बांग्लादेश में चली जाती है और एक जो पश्चिम बंगाल में मुड़ जाती है, तो उसे हुगली कहा जाता है। तो हुगली नदी में दामोदर मिल जाती है। दामोदर को वैसे बंगाल का शोक कहा जाता है क्योंकि ये तबाही मचाने वाली एक बाढ़ अपने साथ लेकर आती है। अब आते हैं भागीरथी और अलकनंदा के संगम पर स्थित जो नगर है। अब यहां पर आपको देखना है, ये रही यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ, बद्रीनाथ। अब यहां देखिए, ये होगी भागीरथी, ये भागीरथी होगी। ये जो ब्लू कलर में आप देख रहे हो ये है अलकनंदा। जो भागीरथी और अलकनंदा के जो मिलन स्थान को कहा जाता है देवप्रयाग। देखिए पांच प्रयाग है, देवप्रयाग, रुद्रप्रयाग, कर्णप्रयाग और यहां पर आ गया आपके सामने विष्णु प्रयाग और एक ये रहा अपने सामने नंद प्रयाग। तो टोटल पांच प्रयाग है। अभी पांचों प्रयाग को आपको याद करना है। बद्रीनाथ, बद, बद्रीनाथ क्या भागीरथी, भागीरथी और अलकनंदा के जो, जो क्या कहेंगे कि मिलन, मिलन स्थान को हम कहते हैं देवप्रयाग। फिर उसके बाद रुद्रप्रयाग हम कहते हैं। यहाँ पर आपके सामने लिखा हुआ है मंदाकिनी, ये मंदाकिनी, मंदाकिनी जब मिल जाती है अलकनंदा में तो उसको कहा जाता है रुद्रप्रयाग। अब यहां से ये आता है आपके सामने कर्णप्रयाग, तो ये आ जाता है आपके सामने पिंडर गंगा। पिंडर गंगा जब मिल जाती है अलकनंदा में तो उसको कहा जाता है कर्णप्रयाग। फिर आता है नंदना, नंदाकिनी, नंदाकिनी जो अलकनंदा से मिल जाती है तो इसको कहा जाता है नंद प्रयाग। फिर धौली गंगा और बद्रीनाथ, धौली गंगा जब अलकनंदा के साथ मिलती है तो उसको कहा जाता है विष्णु प्रयाग। तो ये प्रयाग आपको सारे, ये पांचों प्रयाग आपको याद होने चाहिए। और ये देखिए यमुनोत्री, गंगोत्री, केदारनाथ और बद्रीनाथ, ये चार धाम की यात्रा है। ठीक है, ये चार धाम की यात्रा कहा जाता है क्योंकि आपको पता है कि जो लोग फिर होता है ना कि एक एज होती है, वो जो रिटायर होते हैं फिर वो यहाँ पर तीर्थ यात्रा कहेंगे कि चार धाम की यात्रा हम करने जाते हैं, तो वो चार धाम की यात्रा यहाँ करके आते हैं, इन चारों स्थल को वो घूम के आते हैं। अब यहाँ पर रिसेंटली एक न्यूज आई थी कि चार धाम की यात्रा करने वालों में जो भी लोग जा रहे हैं उनकी डेथ हो रही है। रीजन ये था कि ये ऊपर चढ़ते हैं फिर वापस नीचे आते हैं, फिर ये ऊपर चढ़ते हैं फिर वापस नीचे आते हैं, तो ये जो टेम्परेचर है, ये ऊपर चढ़ना, ये ये प्रेशर भी बर्दाश्त नहीं कर पाते, इसलिए हार्ट अटैक की प्रॉब्लम आ रही थी। तो गवर्नमेंट ने काफी सारी गाइडलाइंस निकाली थी कि अगर आप जा रहे हो चार धाम की यात्रा के तो प्लीज पहले पूरा चेकअप करवा कर जाएंगे, क्योंकि डेथ बहुत ज्यादा हो रही थी इसमें से। ओके, तो ये हो गया आपके सामने करंट, <laughs> करंट में जो चीजें चल रही है वो भी मैंने आप लोगों को बता दी है। तो अब सारे क्वेश्चन आपके हो जाएंगे फिफ्टींथ, सिक्सटीन, सेवनटीन। देखिए भागीरथी और अलकनंदा, अरे एक मिनट, देखिए भागीरथी और अलकनंदा, पहले इसका तो आ जाएगा देवप्रयाग, इसमें आ जाएगा आपके सामने देवप्रयाग, इसका भागीरथी और अलकनंदा। भागीरथी ये तो सेम क्वेश्चन होगी, भाग, भागीरथी, अरे यार ये तो सभी सेम ही पूछ रखा है देवप्रयाग। खैर बाकी मैंने आप लोगों को सारे आपको यहाँ पर करवा दिए पांचों के पांचों प्रयाग। अब आते हैं भारत में सब, भारत में से निम्नलिखित में से भारत में तलछट को प्रभावित करने वाली प्रमुख नदी कौन सी है? तलछट बोले तो जो अपने साथ मिट्टी बहुत ज्यादा बहा कर लेके चली जाती है, तो ये आ जाता है आपके सामने गंगा। देखिए भारत में तलछट को प्रभावित करने वाली जो प्रमुख नदी है वो गंगा है। सिंधु, ब्रह्मपुत्र, इनके द्वारा भी मिट्टी बहा कर ले जाई जाती है, लेकिन इतनी बड़ी मात्रा में नहीं जितनी गंगा बहा कर लेके जाती है। ओके, अब निम्नलिखित में से कौन सी नदी अपना रास्ता बदलने के लिए प्रसिद्ध है? उसे कहते हैं कोसी नदी। कोसी नदी जो है वो नेपाल से होके आती है। अब इस कोसी नदी के अंदर सुनकोशी, सनकोशी होगी, एक अंकुर होगी, तैमूर होगी, ये सब सारी नदियां जो है वो इस कोसी नदी में आके मिलती हैं। और कोसी नदी को बिहार का शोक भी कहा जाता है, क्योंकि ये जो एक तरीके से मिट्टी के कटाव के लिए काफी ज्यादा प्रसिद्ध है। मिट्टी के कटाव के लिए जिससे उपजाऊपन कम हो जाती है, तो इसे बिहार का शोक भी कहा जाता है। अब यहां पर आपको देखना है ट्वेंटी क्वेश्चन सेम पूछा गया कि बिहार का विषाद यानी शोक किसे कहा जाता है, तो वो हो जाती है आपके सामने कोसी नदी। क्लियर। अब आ जाते हैं हमारे सामने ट्वेंटी फर्स्ट क्वेश्चन, भारत की निम्न नदियों में से कौन सी डेल्टा नहीं बनाती? ये बड़ा समझ में आया, डेल्टा का मतलब क्या होता है, एस्चुरी का मतलब क्या होता है। तो अब इसमें आ जाएगा आपके सामने ताप्ती। देखिए गोदावरी, गंगा, महानदी पूर्व की तरफ प्रवाह करने वाली जो नदियां, पूर्व की तरफ कहां पर, इस तरफ, ये पूर्व है, ये पश्चिम है, ठीक है। तो पूर्व की तरफ प्रवाह करने वाली नदियां हैं, ये बंगाल की खाड़ी में अपने मिलन स्थल पर डेल्टा का निर्माण करती हैं। यानी कि समझो जो अपने साथ ये जो सेडिमेंट्स लेकर आए हैं, यानी कि तो तलछट जो मिट्टी अपने साथ लेके आए, जो गाद अपने साथ लेकर आए हैं, तो वहां पर वो इकट्ठा कर देते हैं, जिससे क्या होता है, एक डेल्टा का निर्माण होता है। जबकि ताप्ती पश्चिम दिशा की ओर प्रवाहित होने वाली नदी है और अपने मुहाने पर डेल्टा नहीं बल्कि एस्चुरी का निर्माण करती है। अब ऑब्वियसली जब अगर ये एस्चुरी का निर्माण करती है तो आपको समझ में आ गया होगा कि ताप्ती जो है वो भ्रंश घाटी से होकर बहती होगी, तभी जो है ये एस्चुरी का निर्माण करती है। तो कॉन्सेप्ट आपको ऐसे समझना है। ओके, अब आते हैं बाईसवें क्वेश्चन पे। इसमें पूछा गया कि निम्न में से कौन सा राज्य नर्मदा नदी की घाटी का हिस्सा नहीं है। आपके सामने मैप है, ये सारा मैंने लिखा हुआ बताया हुआ, अरे चल नहीं रहा, हाँ ये देखिए ये रही नर्मदा। नर्मदा देखेंगे तो आप ये मध्य प्रदेश से हो रही है। मध्य प्रदेश से जब ये आगे चली तो यहाँ देखिए मध्य प्रदेश ही अभी भी, लेकिन जैसे ही एंट्री की तो ये मद्रास महाराष्ट्र के अंदर एंट्री की, फिर ये आगे चली तो ये इसने गुजरात में एंट्री की। तो यहाँ पर देखिए मध्य प्रदेश, गुजरात, महाराष्ट्र ये तो है, हमने मैप में देख लिया, लेकिन राजस्थान भाई ये नहीं है। तो यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा बी। देखिए नर्मदा की द्रोणी का 87% जो हिस्सा है वो मध्य प्रदेश में है, 1.5% लगभग 15% है, ये 1.5 है, 1.5 ही है। ओके, 15% कहाँ से होगा, 87 तो यही हो गया। 1.5% महाराष्ट्र में, शेष जो वो गुजरात में, राजस्थान में इसका कोई भी मतलब विस्तार नहीं है, तो राजस्थान नर्मदा घाटी का हिस्सा नहीं होगा।
अब आते हैं थर्ड ट्वेंटी थर्ड क्वेश्चन पे। देखिए प्रायद्वीप भारत की निम्नलिखित में से कौन सी नदी अरब सागर से नहीं मिलती, ये पूछा गया है। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा आपके सामने कावेरी। देखिए प्रायद्वीपीय भारत की पेरियार, नर्मदा और ताप्ती नदियां जो वो अरब सागर में मिलती हैं, जबकि कावेरी जो बंगाल बंगाल की खाड़ी में जाकर मिलती है। अब इंद्रावती, प्राणहिता, सबरी, ये हमने आपको लोगों को करवाया किसकी उपनदियां किसकी सहायक नदियां हैं, वो है गोदावरी। इसके अलावा जो इसने बोला हमने वर्धा देख लिया, पेनगंगा देख लिया, मानेर देख लिया, इसके अलावा मंजीरा, पूर्णा, प्रवरा, मूला, दूधना, वेनगंगा भी हम कर चुके हैं। लेकिन आपको ध्यान रखना जो इंपॉर्टेंट जो मैंने आप लोगों को बताया वही है, वर्धा, पेनगंगा, मानेर, सबरी, इंद्रावती, ये चीजें आपको ध्यान रखनी है। यहाँ पर मंजीरा, पूर्णा, प्रवरा, मूला, दूधना ये इतना इंपॉर्टेंट है नहीं। अब गोदावरी नदियां प्रायद्वीप भारत की सबसे लंबी नदी है, ये भी चीजें आपको ध्यान होनी चाहिए। इसके अलावा हो गया हमारे सामने इसकी लेंथ आई थिंक चौदह सौ पैंसठ किलोमीटर थी। अब आते हैं हमारे सामने निम्नलिखित में से कौन सी नदी दक्षिण उत्तर की ओर बहती है? दक्षिण से उत्तर की तरफ बहती है, यानी नॉर्थ साउथ वेस्ट ईस्ट, यानी कि ये हो गया दक्षिण, इससे उत्तर की तरफ बहती है। तो इसमें आ जाता है आपके सामने सोन रिवर, ठीक है, ये सोन रिवर है, राइट आंसर हो जाएगा, जो पटना के निकट गंगा नदी में जाके मिल जाती है। निम्नलिखित युग्मों को मिलाइए। इसमें देखिए चंबल जो है वो यमुना बिल्कुल सही है, मानस जो है वो ब्रह्मपुत्र बिल्कुल सही है, ये दोनों सही है। लेकिन सोन, सोन नर्मदा नहीं है भाई, नर्मदा नहीं है, सोन तो गंगा है। लेकिन यहाँ पर देखिए कौन सा कौन सा ऑप्शन दे रखा है, एक या दो, एक या तीन, इसमें कौन सा नहीं, इसमें तो मिल ही नहीं रहा, अरे इसमें मिल ही नहीं रहा, तो यहाँ पर कोई भी विकल्प आपके लिए सही नहीं होगा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी जो है वो एस्चुरी का निर्माण करती है? फिर से पूछा गया एस्चुरी का निर्माण कौन सी करती है, तो यहाँ आपके सामने राइट आंसर हो जाएगा नर्मदा। नर्मदा का उद्गम स्थान जो है मैकाल पर्वत की अमरकंटक चोटी से। यह अरब भारत में गिरने वाली प्रायद्वीपीय भारत की पश्चिम पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे बड़ी नदी है। पूछा गया पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे बड़ी नदी है। भ्रंश घाटी से होकर निकलती है ये। यह नदी अपने मुहाने पर डेल्टा की जगह एस्चुरी का निर्माण करती है। ऑब्वियसली अगर वो भ्रंश घाटी से निकलेगी तो वो डेल्टा बना नहीं पाएगी, क्योंकि अपने जो तलछट है, अपने जो सेडिमेंट है, इसी भ्रंश घाटी में छोड़कर चली चली जाएगी। निम्नलिखित में से कौन सी नदी अंततः अरब सागर में गिरती है? अब यहां पर इसके सामने आ जाएगा आपके सामने बी नर्मदा। अब थर्टीथ क्वेश्चन आते हैं, विजयवाड़ा किस नदी के किनारे पर स्थित है? तो विजयवाड़ा जो है यहाँ पर बी कृष्णा। देखिए विजयवाड़ा आंध्र प्रदेश के कृष्णा जिले के कृष्णा नदी पर अवस्थित है। तो ये कृष्णा रिवर हमने कर ली है और इससे रिलेटेड आपको ध्यान में रखना है, इससे जो रिलेटेड जो क्वेश्चन जो बनने वाले हैं, जो माल प्रभा हो गई, ये आपको ध्यान रखना है, तुंगभद्रा हो गई, यहाँ पर ये जो मुहाना है कृष्णा नदी का, फॉल्स डेवी पॉइंट यहाँ पर हो गया, ये सारी चीजें आपको ध्यान रखनी है। अब सतपुड़ा और विंध्य के बीच, सतपुड़ा और विंध्य कौन सी नदी बहती है? तो डी नर्मदा।
अब 32 क्वेश्चन पूछा गया कि निम्नलिखित में से कौन सी नदी विंध्य सतपुड़ा पर्वत श्रेणी के बीच रहती बहती है? तो ये हो जाएगा आपके सामने डी नर्मदा। देखिए नर्मदा से रिलेटेड कितने सारे क्वेश्चन आपके सामने आ गए हैं। पीडीएफ में बता देता हूं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, वहां पर आप लोगों को ये पीडीएफ भी मिल जाएगी, तो घबराने की जरूरत नहीं है। निम्नलिखित की जोड़ी बनाइए। देखिए जबलपुर, पेरिस, लंदन, लाहौर। देखिए पेरिस जो है वो सीन, पेरिस जो है वो सीन हो जाता है हमारे सामने, लंदन जो है वो टेम्स हो जाता है। तो बी का, बी का तीन है और लंदन यानी सी, सी का चार है। तो देखिए सी का चार है, बी का तीन है, तो ये तो चीख चीख के बोल रहा है कि मैं ही हूँ। ये दो चीजें भी आपको पता होंगी तो आप आसानी से क्वेश्चन कर सकते हैं। बाकी इंफॉर्मेशन यहाँ पर आपके सामने दी गई है। निम्नलिखित में से किस नदी का संबंध पंजाब से नहीं है? देखिए पंजाब से नहीं है किसका? ताप्ती रिवर का नहीं है। बाकी रावी, सतलज, व्यास सबका संबंध जो है वो पंजाब से है। अब क्या है, ताप्ती नदी का संबंध पंजाब से नहीं है। ताप्ती नदी जो मध्य प्रदेश के बैतूल जिले के मुल्ताई नामक स्थान के पास सतपुड़ा श्रेणी से निकलती है। देखिए इस चीजें आपको ध्यान रखनी, कहां से निकलती है? मध्य प्रदेश के बैतूल जिले से। बैतूल जिले के मुल्ताई नामक स्थान पर वहां पर सतपुड़ा की श्रेणी से निकलती है। इसके बेसिन का 79% महाराष्ट्र में, 15% जो है वो जो मध्य प्रदेश में, 6% जो है वो गुजरात में पड़ता है। नर्मदा की, यह नर्मदा की समानांतर सतपुड़ा के दक्षिण से होकर सूरत के निकट खंबात की खाड़ी में गिरती है। सूरत किस नदी के तट पर स्थित है? अभी इसका आ जाएगा आपके सामने ताप्ती, क्योंकि ये चीजें हमने यहाँ पर पढ़ भी ली हैं। अब पूछा गया कि भारतीय मरुस्थल की एक महत्वपूर्ण नदी क्या है? भारतीय मरुस्थल यानी कि जो रेगिस्तान में, यानी कि जो राजस्थान में एक नदी जो बहती है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, वो कौन सी है? तो वो आ जाती है आपके सामने लूनी रिवर। वैसे यहाँ पर इतना बड़ा बड़ा लिखा भी हुआ है। अब लूनी रिवर में आपको जो इसकी बंदी रिवर होगी, ये चीजें आपको ध्यान रखना है। एक लीरी होगी, एक सुक्री होगी, ये रिवर आपको ध्यान रखनी है इससे रिलेटेड। ओके, 320 किलोमीटर लंबी है। और एक सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये निकलती है और इधर ही भारत के अंदर ही विलुप्त हो जाती है। इसकी जो प्रमुख है सरस्वती, बूंदी, सुक्री, जवई, ये हो जाती है हमारे सामने। ओके, चलिए आगे चलते हैं। भारत किस नदी का एक अंतर्देशीय, मतलब कि यहाँ पर फिर से इसमें आ जाएगा आपके, आपके सामने लूनी। देखिए लूनी नदी का, नदी का अंतर्देशीय जल निकास है, ये अजमेर के राजस्थान के दक्षिण पश्चिम में अरावली श्रेणी से निकलती है। लगभग तीन, तीन सौ बीस किलोमीटर बहने के पश्चात कच्छ के रण में जाकर ये विलुप्त हो जाती है, यानी उधर ही मिट्टी में ये मिल जाती है और इसका संपर्क जो है वो समुद्र से नहीं हो पाता। तो इस पॉइंट ऑफ व्यू से ये नदी जो है वो काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब पूछा गया है कि आकस्मिक बाढ़ यानी जो अचानक बाढ़ आती है वो क्यों आती है, क्या रीजन है, क्या उसके जो फर्स्ट ऑप्शन दिया है झुंडुर तूफान, चक्रवर्ती तूफान, सुनामी, टोर्नेडो, क्या इनकी वजह से ऐसा अचानक बाढ़ आती है क्या? देखा जाए तो ये सारे के सारे जो है वो राइट आंसर ही हैं। अब यहाँ देखिए, इसमें देखिए आकस्मिक बाढ़, जो अचानक बाढ़ है उसको किस क्षेत्र में अचानक जल भर जाना उसी को कहा जाता है जलमग्न हो जाना, बाढ़ग्रस्त हो जाना। यह मुख्यतः नदियां जो है वो जल प्रभाव से होता है, परंतु सुनामी द्वारा अचानक जल प्रभाव से एक चक्रवर्ती तूफान जैसे भारत के उष्णकटिबंधीय चक्रवातों पर उत्तर अमेरिका के हरिकेन, ऑस्ट्रेलिया में विली विली आदि से होने वाले अत्यधिक वर्षण के कारण स्थलीय भाग का जलमग्न होने से भी एक आकस्मिक यानी अचानक बाढ़ की स्थिति उत्पन्न हो जाती है। कभी कभी टोर्नेडो के कारण होने वाली अत्यधिक वर्षा के से भी जो इमरजेंसी स्टॉर्म है या इमरजेंसी बाढ़, स्टॉर्म क्या कह रहा हूँ, इमरजेंसी बाढ़ की स्थिति भी बन जाती है। अतः दिए गए प्रश्नों में एक से अधिक विकल्प सही है, तो अब यहाँ पर इसके सामने आपको कुछ भी टिक नहीं करना है, अगर किया तो आपकी गड़बड़ हो जाएगी। थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन पूछा गया कि भारत का कृत्रिम <coughs> सॉरी कृत्रिम बंदरगाह, कृत्रिम बंदर बोले तो कृत्रिम बंदरगाह के मतलब कि जिसके जिसो जिसे जो है वो इंसानों ने डेवलप किया। इस बंदरगाह को समझिए, हमारे सामने जो नेचुरल बंदरगाह है वो गोवा का है, और अभी हाल ही में जैसे भारत और श्रीलंका के बीच में एक समझौता हुआ था ट्रिंकोमाली, ट्रिंकोमाली द्वीप को लेकर। ट्रिंकोमाली द्वीप के ऊपर या फिर ट्रिंकोमाली जो एरिया है श्रीलंका में, वहां पर जो है वो प्राकृतिक बंदरगाह मिलता है और वो दुनिया का सेकंड सेकंड सबसे बड़ा प्राकृतिक बंदरगाह है। प्रा, प्राकृतिक बंदरगाह और कृत्रिम बंदरगाह में फर्क क्या होता है पहले ये समझ लीजिए। जो प्राकृतिक बंदरगाह होता है ये एक लैंड मैं बना लेता हूँ, ये एक मिनट, यहाँ तो बनेगा नहीं, यहाँ पर बनाते हैं। ये एक लैंड बना हुआ है, ठीक है, ये एक लैंड है। अब यहाँ पर इधर भी लैंड है, इतना भी है, ठीक है, ये ऐसे ऐसे जा रहा है, ये धीरे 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 ये कम हो रहा है, ठीक है, ये कम हो रहा है। अब यहाँ पर भी था, ठीक है, ये हो गया अपने सामने लैंड हो गया। अब क्या है, ये पानी बह रहा है, ये पानी बह रहा है, तो यहाँ पर आगे आगे चलते चलते तो पानी का स्तर जो है वो आगे आगे, देखिए गहराई जो है वो पानी की आगे आगे चल के और ज्यादा हो जाती है। अब कोई भी जो जहाज जो है, फॉर एग्जाम्पल कोई भी अगर जो है वो जहाज यहाँ पर आता है, यहाँ पर वो जहाज आया, तो वो क्या करता है, वो यहीं पर रुक जाता है, क्योंकि आगे जो है वो इसको जाने के लिए एरिया नहीं मिल पाता, क्योंकि आगे जो है वो यहाँ पर पानी का लेवल जो है वो बहुत कम है, इसलिए ये यहाँ पर रुक जाता है। तो इसको आगे तक लाने के लिए पोर्ट को या तो आगे ले आया जाता है या तो ये मिट्टी निकाल दो, जिससे क्या होता है ये पूरा एकदम लैंड से आगे सटीक हो जाता है। ऐसा कहाँ पर हो रहा है, ये सिर्फ और सिर्फ गोवा में हो पा रहा है, क्योंकि वहां पर हमारे देश का एक प्राकृतिक बंदरगाह है। लेकिन जो दुनिया का सेकंड सबसे बड़ा जो प्राकृतिक बंदरगाह है वो अभी हाल ही में जैसे चर्चा में चल रहा है, जो श्रीलंका का त्रिंकोमाली एरिया जो है वहां पर आता है, जहां पर क्या होता है कि सीधा ही ये एक तरीके से ऐसे समझो ये लैंड है और यहाँ पर ये यहाँ पर पूरा पानी भरा हुआ है, तो पानी भरा हुआ है जिससे क्या है, एक मिनट एक मिनट थोड़ा भर ही देते हैं, रंग रंग बिरंगा कर ही देते हैं। तो अब यहाँ पर जिससे क्या है कि जो जो शिप है वो एग्जैक्ट यहाँ पर लैंड से आके सटीक हो जाती है, इसको सामान जो है यहाँ पर उतारेंगे, वरना यहाँ से सामान को ढोना बहुत ज्यादा टाइम लग जाता है। तो यहाँ पर ये पूछा गया कि भारत का कृत्रिम बंदरगाह, कृत्रिम बंदरगाह क्या होता है कि अब ये जो एरिया है इसको ठीक करो, इसको ठीक कैसे करो, या तो मिट्टी निकाल लो या बंदरगाह आगे लेके चले जाओ, कुछ भी कर लो। तो यहाँ पर जो एक ह्यूमन एक्टिविटी की जाती है, ह्यूमन अगर जो है वो प्रकृति के खिलाफ जाकर, ऐसे समझ लीजिए, क्योंकि प्रकृति ने तो नहीं बनाया था, उसने अपनी मर्जी से बनाने की कोशिश की, उसको कृत्रिम कहा गया, ठीक है। अब यहाँ पर आपके सामने सी इसका राइट आंसर हो जाएगा चेन्नई और मद्रास। भारत का कृत्रिम बंदरगाह कौन सा है? चेन्नई और मद्रास। अब माजुली संसार का सबसे बड़ा एक नदी द्वीप है, ये मैंने आप लोगों को कराया, किस राज्य में है? वो असम के अंदर है। भारत में कुल कितने मुख्य बंदरगाह? अभी फिलहाल 12, इसके बाद 2011 में जो आंसर पूछा गया था उसके अकॉर्डिंग 11 है। बाकी छोटे मोटे छोटे मोटे देखे तो यहाँ पर बोला गया कि 200 जो है आपको मिल जाएंगे। अब ये सारे क्वेश्चन जो आपके सामने वन लाइनर के रूप में दिए गए हैं, ये आपको पढ़ लेने बहुत अच्छे से। ये मैंने आप सब लोगों को वैसे भी करा दिया, लेकिन कुछ क्वेश्चन ऐसे जो आपको जो मैंने नहीं करवाए वो भी आपको यहाँ मिल जाएंगे। बहुत अच्छे क्वेश्चन है कि भारत के बिहार के शोक के रूप में किस नदी को जाना जाता है, अभी हम पढ़कर आए हैं कोसी। चंबल नदी किस नदी की आ, किसकी उपनदी है? यमुना की। रावी, चिनाब, व्यास और सतलज में कौन सिंधु जल प्रणाली की तीन नदियों में से नहीं है जिस पर भारत को पाकिस्तान के साथ सिंधु जल संधि के तहत नियंत्रण मिला है? तो यहाँ पर आ जाता है चिनाब। और यहाँ पर 1960 में जो भारत और पाकिस्तान के बीच में जो जल संधि हुई थी, सिंधु जल संधि, वो पाकिस्तान के साथ हुई थी। कब हुई थी? 1960 में। क्या हुई थी? सिंधु जल समझौती हुई थी। अब यहाँ पर सही सही मिलाने वाले सिंधु पाकिस्तान में, गंगा बांग्लादेश में, कोसी जो है वो नेपाल में। ये कोसी हम करके आए हैं। गंगा जो है वो एक तरीके से बांग्लादेश में जाकर मिल जाती है, बांग्लादेश में जाकर गिरती है। अब यहाँ पर सिंधु जो है वो पाकिस्तान में आ जाती है। सिंधु जल समझौते के अनुसार कौन सी नदी पाकिस्तान द्वारा शासित नहीं है? अब काफी सारे ऑप्शन रहे होंगे, यहाँ पर रावी लिखा गया है। तो ये सारे क्वेश्चन आप लोगों को पढ़ लेने हैं बहुत अच्छे से। और फिर से बता देता हूँ, पीडीएफ जो है देखिए इतना ही नहीं है, ये और भी है। पीडीएफ जो है वो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video. मिलते हैं हम बहुत जल्द इसके सेवंथ पार्ट में। तब तक के लिए आपको जितने भी वीडियोस करवा दी गई हैं वो सारी आपको अच्छे से देख लेनी है। Thank you.